Good morning students, today we will continue our EBS book lesson 13, page number 60 Do you know, do you know का means होता है, क्या आप जानते हो We can take money from ATM हम अपने पैसे, money mix, पैसे ATM से निकाल सकते है ATM क्या होता है Automated Tailor Machine Anytime and Anywhere We can take out money from ATM Anytime and Anywhere बैटा है, यह आपको learn करनी है ATM की full form क्या है, यह बताया गया Automated Tailor Machine ATM में क्या है, हम अपने पैसे कभी भी किसी भी समय कहीं पर भी निकाल सकते हैं, ठीक है Next है Bank There is a bank near my house वहाँ पर मेरे घर के पास एक bank है The bank keeps our money safe, और bank हमारे जो पैसे हैं, उनको सुरक्षित रखता है Next है Hospital, यह भी हमारे घर के पास ही है There is a hospital near my house वहाँ पर मेरे घर के पास एक hospital भी है Doctors and nurses in the hospital look after us when we do not feel well Doctors और नर्स जो हैं, जब हम अच्छा महसूस नहीं करते हैं तो हमारी देख भाल करते हैं, ठीक है Hospital में क्या है, डॉक्टर और नर्स हमारी देख भाल करते हैं जब भी हम बिमार होते हैं, कुछ अच्छा फील नहीं खर रहे होते हैं Feel means क्या होता है, महसूस करना, कभी हमें fever रहे हैं या कुछ भी problem है, तो हम hospital में जाते हैं नेक्स है, market, there is a market near my house, ठीक है, वहाँ पर हमारे घर के पास market भी है मेरे घर के पास market भी है, there are many shops in this market और वहाँ market में क्या है, बहुत सारी, many means बहुत सारी दुकाने भी है We buy things of daily need from there, और हम वहाँ से प्रति दिन की हर रोज की जरूरत की चीजें खरीदते हैं ठीक है, next is school, there is a school near my house, वहाँ पर मेरे घर के पास एक school भी है My brother and I go there to study, मेरा भाई और मैं वहाँ पढ़ने के लिए जाते है Next page पर है बटा, there is a fire station near my house, ठीक है वहाँ पर मेरे घर के पास एक fire station भी है Fire station means कि कहीं पर भी आग लग जाती है तो आप लोग वहाँ पर call करके fire brigade को आग भुझाने वाली गाड़ियों को बुला सकते है वहाँ पर उनका office है, ठीक है It has firemen and fire engines और उनके पास क्या है, firemen भी है, आग भुझाने वाले इंसान भी है और engines भी है, machine भी है If there is a fire, अगर कहीं आग लगती है, we call the fire brigade तो हम उनकी team को बुला सकते हैं, ठीक है Do you know, we dial 100 to call the police क्या आप जानते हो, जब भी हमें police को call करनी है, तो हम कौन सा number dial करते हैं, 100 We dial 101 to call the fire brigade और जब भी fire brigade को हमें call करनी है तो 101 number dial करना है We dial 102 to call the ambulance Ambulance को बुलाने के लिए हम 102 number को dial करते हैं, ठीक है Next है, tick the boxes from the place where are in your neighborhood तो आपको ये name दे रखे हैं places के, और आपको उनके सामने tick करना है, जो आपके घर के पास है ठीक है, तो post office अगर आपके घर के पास है तो आप टिक करेंगे hospital है, तो वहाँ पर भी tick करेंगे bank है, आपके घर के पास कोई bank है तो आप bank पर टिक करेंगे school है तो ठीक है, ऐसे ही book shop किताबों की दुकान है, railway station है cinema hall है, या कोई mall है जहाँ आपका घर है तो आप उनमें tick करेंगे ठीक है, जो आपके आसपडोस में है remember, places near our houses make up our neighborhood जग है, जो हमारे घर के घरों के आसपास होती है वो हमें क्या है, क्या बनाती है, neighborhood बनाती है आसपडोस बनाती है, वो ठीक है, neighborhood मिन्स क्या हो गया, आसपडोस the bank keeps our money safe bank हमारे money को, पैसों को सुरक्षित रखते हैं, safe रखते हैं we buy things of daily need from the market हम जरूरत की, हर रोज की जरूरत की चीजों को कहां से खरीते हैं, market से, ठीक है the policeman keep us safe, policeman हमारी रक्षा करते हैं we buy postcard, stamps and envelopes from the post office हम क्या है, postcard, stamps and envelopes, लिफाफे या stamp होती है, मुद्रा होती है मोहर होती है, stamp means मोहर, ठीक है तो उनको हम दाख खाने से खरीते है if there is a fire, अगर कहीं आंग लगती है, we call the fire brigade तो हम fire brigade के पास phone करते हैं, उन्हें बुलाते हैं ठीक है, तो यह हमारा lesson 13 की reading complete हो चुकी है आपको भी इसको ध्यान से read करना है ठीक है, two time read करना है बेटे okay, have a nice day